तो वहीं जिस तरह से सीएए को लेकर हिंसा भड़की हुई है और दिल्ली में कई जगह पर तनावपूर्ण माहौल देखा गया, उसी बीच इस खबर सामने आ रही है कि आज सभी मेट्रो स्टेशनों को खोल दिया गया है। कल सीलमपुर और बृजपुरी में हिंसा होने के बाद जाफराबाद, मौजपुर, बाबरपुर मेट्रो स्टेशन पर एंट्री और एग्जिट बंद कर दिया गया था और आज हालात सामान्य होने के बाद मेट्रो स्टेशन खोल दिए गए हैं। दिल्लीपुलिस ने दंगा करने और सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाने के लिए आईपीसी की धाराओं के तहत कुल कल जाफराबाद में हुई हिंसा के मामले में दो एफआईआर दर्ज की हैं। तो पुलिस ने पाँच लोगों को हिरासत में लिया है। पथराव के लिए आईपीसी की धाराओं के तहत बृजपुरी में एक एफआईआर भी दर्ज की गई है। तो अब कहीं ना कहीं ये बताया जा रहा है कि जो हालात है वो सामान्य हो रहे हैं और दिल्ली में सभी मेट्रो स्टेशनों को खोला गया है। हालाँकि सीलमपुर में अभी भी पुलिस की तरफ से गश्त रखी जा रही है, क्योंकि जिस तरह से हिंसा भड़की उसको लेकर कई गिरफ्तारियां, कुछ लोगों को हिरासत में भी पुलिस प्रशासन की तरफ से लिया गया। तो साथ ही पुलिस प्रशासन ने भी अपील की है कि जो लोग हैं वो शांति बनाए रखें। तो फिलहाल जो हिंसा के चलते आवाजाही में और मेट्रो में जो लोग सफर करते हैं उनको कहीं ना कहीं दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था इस हिंसा के चलते। लेकिन अब ये अच्छी और राहत की खबर है कि अब हालात जो हैं वो सामान्य हैं, जिसको देखते हुए दिल्ली के सभी मेट्रो स्टेशनों को खोला गया है। हालाँकि सीलमपुर पर सुरक्षा अभी भी कड़ी।